हेलो स्टुडेंज, गूड मॉर्निग, बचो आज हम जीकेंपढ़ेंगे चैप्टर थर्टेन, जिसमें हमको पढ़ना है सिग्निफिकेंट डेज, सिग्निफिकेंट डेज को होते हैं, इतम जिसे इंटरनेशनल डेज होते हैं, जो की साल में एक बार आते हैं, और वो किस मन् हैं जिस परकार से बचो हम लोग अपने हॉली फेस्टिवल मनाते हैं हॉली दीपावली रक्षबंदन दशरा तो इनकी डेट चेंज हो जाती है ठीक है मतलब कभी किसी डेट को परते हैं कभी किसी मन को लेकिन जो यह इंटरनेशनल डेट होते हैं यह अपने फिक्स डेट को ही मनाये जाते हैं तो चली यहाँ पर कुछ इंटरनेशनल डेट दिये हैं आज आपको उनको बताना है कि किस डेट को मनाये जाते हैं ठीक है जिस तो इसी प्रकार से यहां पर आप जो दिये हैं, जैसे वर्ड कैंसर दिये हैं? World Cancer Divas तो यह किस दिन मनाया जाता है 4 Feb. को हर साल 4 Feb. को का मनाते है World Cancer Divas इसी प्रकार से World Health Day World Health Day मनाया जाता है किस दिन को होता है 7 April को World Environment Day World Environment Day 5 चू World Environment का मनाते लिचो यस यह world environment होता है 5 June को worldwide day worldwide day कम होता है बचो अब worldwide rave कम मनाते हैं यह है आपका हुआ 3 March देखिए कहीं पी है यस ओके 3 March लिखिए Human Right Day Human Right Day 10 December Human Right Day 10 December Human Right Day 10 December International Women Day International Women Day महिला ससक्ती करण जिसको बोलते हैं तो यह होता है 8 March कब मनाते हैं 8 March इसी प्रकार से International Mother Earth Day International Mother Earth Day यह कब होते हैं 22 April कब मनाया जाते हुचो Father's Day, Mother's Day इसी प्रकार से यह है आपका International Mother Earth Day जिसको प्रत्वी दीवस कहते हैं तो यह कब होते है 22 April International Day of Girl Child International Day of the Girl Child यह कब मनाते हुचो 11 October ओके लिखिए 11 October World Teachers Day World Teachers Day कब होता है 5 October Teachers Day हम लोग मनाते हैं 5 September को इसी प्रकार से इसी प्रकार से वर्ड नो टबाको दे यह जिसको तबाको दीवस बोलते हैं यह कब होता है इसको हम मनाते हैं 31 May 31 May इस प्रकार से आप लोगों को क्या करना है यहाँ पर जैसे आपने उसको फिल कर लिया है अब यहाँ पर दिया गया 14 February is celebrated as Father's Day या Valentine's Day सभी बच्चों को पता है और यह सभी बच्चे आसानी से फिल कर लेंगे जिसमें आपको सरकल यह करेक्ट करना है ठीक है ठीक कर दिजे 14 February is celebrated as Valentine's Day Full Day Fall in the month of Full Day बच्चों किस मन्त में होता है यह हम लोग कहते हैं 1st April तो बनाया 1st April तो अब आपको बताना है May या April टिक कीज़ेगा April 1st May is celebrated as International या National Labor Day आपको बताना है जो 1st Day है वो International है या National Labor Day यह है International Day ठीक है 1st May को क्या मना है जाते है International Day इसी प्रकास है 22 March 22 March is celebrated as World Water Day या World Earth Day 22 March is celebrated by World Water Day या World Earth Day तो बत्चों यह है World Water Day ठीक करेंगे World Water Day में International Yoga Day is celebrated on 21 March या 21 June 21 June यह सब इसलिए आप आपसान होगे बत्चों क्योंकि अब इनवर्ड जो देज हैं इनडेज को पूरे देश में बड़े ही उत्सा से लोग मनाने लगे अब ठीक है? और आपके पास मोबाइल है या फिर न्यूज है जो कि जब भी कोई डेट आती है तो बताया जाता है कि आज पूरे देश भर में योगा दिवаш मनाया जाना रहा है या पूरे देश में आज अर्थडे मनाया जाना है वेलेंटाइन डे है है ना इन सबको लोग बड़े ही उत्सास से सेलिब्रेट करते हैं तो बचो आज आज आपको यह जल से जल फिल करें अपनी नोट अपनी बुक में ही फिल कीजिएगा और साथ में लर्ण भी करते चाना है ठीक है बचो तो अब आप लोग अपना वर कंप प्रूइट कर लीजिए और हमारे पास नियां पेश्रेट केजिए जिससे हम उसे आसानी से करेक्शन कर सके ओके बाइवानाइस टें